देखे आज स्रावणी मास का अंतिम सुंबार है समस्त देश वासियों को मैं हिर्दय की गेराईयों से बधाई देता हूं और शुब कामनाई देता हूं कि भगवान बोले शंकर सब का कल्यान करें जगती को धार करें और जो आतंकी विनाशक और दोस्ट सक्तियां हैं उनका स दंगार करें भगवान भोले नात हमेशा से एक अपने भोलेपन के लिए और बिस्पी करके और अमरत वर्षा करने के लिए जाने जाते हैं आज उस स्रावणी मास का भी अधिमास का सुंबार है इस सुंबार के का एक विशेश मैत होता है विशिंदू परस्द संपूर्ण हिंदू समाज के साथ खड़ा है पुझे संतों के आसीरवाद से उनके करपा से हम लोग आज जगए जगए जलाविशे कर रहे हैं और संपूर्ण समाज उसके लिए आतुरता के साथ मैं वगवान भोले के दर्शन के लिए लाइन में लगा हुआ है अभी नलर मादे मंदि माननी का रदक्षी पहुँचने वाले हैं और वहां वो जलाविशे करेंगे इसके बाद उसके साथ मैं सर्भ हिंदू समाज के जो बड़े-बड़े प्रतनिदी हैं वहां के जो मिवात की पंचायत के लोग हैं वो सब उनके साथ रहेंगे और समाज के साथ बिशिकली दूरी यातरा थी उसको हम इस वार एक तरह से प्रतिकात्मा की पूरा करेंगे लेकिन यह कि इस तरह की जो चीजें नहों दुबारा तो इसके लिए भी शासन प्रसासन को भी और नतिबादियों को सोचना पड़ेगा कि हिंदू समाज जो है वह आप चुपने बैठने वा हाँ हम भगवान बोले शंकर की चुके वहां भी एक महान मंदिन है और भगवान सरीकर्ष्ण की जनम मुमी करम मुमी है तो ऐसे स्थान पर जो पांडव का इलिंड पवित्र मंदिर हैं उस मंदिरों की में जो आस्तावान लोग हैं वो सब वहां पर जलाविशे कर रहे हैं और उन्हां सुवए से जलाविशेक प्राड़म हो गया है ग्यारा बजे मनी अलोग जी वहां पर पहुंचेंगे और वो जलाविशेक करेंगे इसमें साथ में वाकिस्थानी लोग रहेंगे कुछ पूजी संती भी रहने वाले हैं तो मुझे लगता है कि इसमें सारे लोग सहर्द पूरवक्त, सांती पूरवक्त और मिल करके भगवान बोले संकर की आरादना करेंगे इस समय हमने किसी भी तरह की यात्रा या किसी भी तरह की जो ग्रूप मूमेंट को हमने अलाव नहीं किया गया है बाकि ये तो पता है कि जलाविशेक जिसे अभी आपने मंदिर म से देखा होगा आप मौर्निंग में आकर करके, जो पिछले सौमवारों को भी आते रहे हैं, जलाविशेक लोग आकर आकर आसता है, आखरी सौमवार है सावन का, तो जो उनके धारविक भावना के अकशनिक, लोकल व्याक्ती जों है, वो पिछले सौमवार को भी आया by आय बंदर फिलाल और इसके अलावा में प्रिवेस जो राइट होए थे उसकी क्या इंवेस्टिकेशन कहा तक पहुंची इंवेस्टिकेशन चल रही है लगभग धाइसों से उपर जो हो एक्यूज आइटिफाई करके आरेस्ट किये जा चुके हैं और एसाइटीज हमारी लगी हुई है चार अलग अलग एसाइटीज हैं तो इन्वेस्टिकेशन और टेकनिकल एविडेंस के आधार पर जो फूटेज बगएरा सीसी टीवे जो भी और टेकनिकल एविडेंस हैं उसके आधार पर कारवाई की जा रही है जो दंगाई थे उनको गि अधी की हुई है 12-13 होई होगी आकड़ा सही आकड़ा इस वक्त मेरे पास नहीं है और आगे भी होगी जो भी भड़काव भाशर देगा बेलकुर उसके खिलाफ सक सक कारवाई की जाएगी लीगल कारवाई भी होगी पोस्ट को ब्लॉक भी किया जाएगा हैंडल को ब्लॉ छिज तर चकावाई।